हम आज देखेंगे सेक्शन 313 ऑफ CrPC, 313 का CrPC हम देखेंगे और इसमें एक अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया है, उसको देखेंगे, प्रेमचंद versus state of Maharashtra. उसमें दो जजेस की खंडपीठ जो सुप्रीम कोर्ट की है उसने छः ऑब्जर्वेशन, छः प्रिंसिपल दिया था कि power to examine the accused, कैसे एक्यूज को जो है ड्यूरिंग ट्रायल एग्जामिन किया जाता है, उसके लिए उन्होंने पाँच छः प्रिंसिपल दिए थे। तो मैं पहले आपको बता देता हूँ कि ये 313 है क्या, ठीक है। पहले बताऊंगा कि 313 क्या है सेक्शन CrPC का, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या ऑब्जर्वेशन दिया था, ठीक है। तो इसमें पहला ऑब्जर्वेशन है कि पहला 313 का 313 वन का ए जो कहता है कि मे एट एनी स्टेज। अच्छा, इसमें क्या होता है, बिफोर मेकिंग द चार्ज, ये चार्ज मेकिंग करने से पहले, ठीक है, क्योंकि चार्ज जब बन जाएगा तो उसके बाद आप एक्यूट होंगे, डिस्चार्ज नहीं होंगे। तो चार्ज बनने से पहले जज क्या करता है, एक्यूज से कुछ अपने सफाई रखने के लिए कहता है, ठीक है। तो उसमें कहता है may at any stage without previously warning accused put such question to him, ठीक है। कुछ क्वेश्चन उसके सामने रखे जाते हैं जिसमें वो अपनी सफाई में कुछ कहता है, ठीक है। जैसे दूसरा है सेक्शन तीन सौ तेरह वन का बी में है, shall after the witness for prosecution have examine and before he call on his defence question him generally in the case, ठीक है। ये कंपलसरी है कि उसको चार्ज करने से पहले, ठीक है, लिखा ना, after the witness for prosecution, ठीक है, विटनेस आ जाए, जब विटनेस दे दे तो उसके बाद जो है prosecution have to examine and before he call for his defence, मतलब उसको डिफेंस करने से पहले उस एक्यूज को ये कहा जाए कि आप अपने लिए कुछ सफाई दीजिए, ठीक है। और तीसरा कहता है, अच्छा 313 का सब क्लॉज टू क्या कहता है कि जो भी ओथ दी जाती है एक्यूज द्वारा, जो भी स्टेटमेंट दिया जाता है वो, सॉरी, वो ओथ के अंतर्गत नहीं आती है, वो इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शन थ्री के अंदर जो है वो ओथ के रूप में नहीं मानी जाती है। तो इसी में सुप्रीम कोर्ट का जो ऑब्जर्वेशन है प्रेमचंद versus state of Maharashtra 2023 वाला, इसमें सुप्रीम कोर्ट कहती है कि statement of accused in course of examination of under 313 since no oath, मतलब कह रहा ओथ तो नहीं दी जाती इसलिए इसको section three of Indian evidence act के तहत नहीं लिया जाता है, लेकिन इसके स्टेटमेंट को सीरियसली लिया जाता है। The answer given are relevant for finding truth, मतलब ट्रुथ के लिए इसके स्टेटमेंट को सीरियसली लिया जाता है, लेकिन ये इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शन थ्री के अंतर्गत ये नहीं आता है। ये हो गया 313 का सब क्लॉज टू। अब देखेंगे सब क्लॉज थ्री।
हम्म, तो 313 सब क्लॉज 3 में क्या कहता है कि यदि एक्यूज जो है हिमसेल्फ अपने को पनिशमेंट से बचाने के लिए रेंडर करे, रिफ्यूज करे आंसर देने के लिए, तो यदि गलत आंसर दे तो accused shall not render himself for punishment. तो उसको जैसे वो नहीं देना चाहता कुछ भी उत्तर या अपने को बचा रहा है अपनी सफाई देने से, तो आप जो है उसको पनिश नहीं कर सकते। ये है 313 सब क्लॉज 3। हाँ, 313 सब क्लॉज 4 क्या है कि जो भी वो एक्यूज स्टेटमेंट देगा उसको एविडेंस की ही श्रेणी में रखा जाएगा, उसको section 3 of Indian evidence act में रखा जाएगा, एविडेंस के श्रेणी में रखा जाएगा और उसको कंसिडरेशन में रखा जाएगा, मतलब उसको लाइटली नहीं लिया जाएगा। अब हम ले रहे हैं प्रेमचंद वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र 2023 का स्टेटमेंट, इन दो सौ दो हज़ार तेईस का केस जिसमें डबल बेंच ने क्या प्रिंसिपल दिया था उस प्रिंसिपल को हम देखेंगे जो CrPC की धारा 313 के तहत दिया गया था। पहला था कि section 313 B is a valuable safeguard in the trial process for the accused to establish his innocence. मतलब करा कि 313 बी, बी में जो कहता है ना, जो सैल वाला ऑप्शन है कि जो 313 बी एक्यूज को सेफगार्ड करता है कि वो अपने आप को इनोसेंस प्रूव कर सके, ये पहला है। अब प्रिंसिपल नंबर 2 है प्रेमचंद versus state of Maharashtra का। उसमें कह रहा है कि ensure direct dialogue between the court and the accused, cast a mandatory duty on the court to question the accused purpose for enabling him to personally explain. मतलब कह रहा कि ये कोर्ट की ड्यूटी है, मैंडेटरी ड्यूटी है कि वो उसको इनेबल करे कि अपनी सफाई में तुम कुछ कहो, ठीक है, जो भी आपके अगेंस्ट में कहा गया है उसको आप कुछ कहो, ठीक है। तीसरा है कि जो भी an accused can make a statement without fear being cross examine by the prosecution. मतलब उसको ऐसा ना डराया जाए कि मतलब वो जो कहेगा उसको क्रॉस एग्जामिन किया जाएगा। मतलब कोर्ट ये कहती है कि आप अपने सफाई में कुछ कहो, उस फैक्ट को भी हम एविडेंस के श्रेणी में रखेंगे, एग्जामिन करेंगे, उसको भी देखेंगे। आप ये मत भय खाइए कि आपका दिया हुआ स्टेटमेंट क्रॉस एग्जामिन किया जाएगा। ये है प्रेमचंद versus state of Maharashtra 2023 का प्रिंसिपल नंबर 3। अब देखेंगे प्रिंसिपल नंबर 4। 4 है the explanation that an accused may furnish can not be considered in isolation but has to consider conjunction with the evidence and no conviction can be permitted solely on the basis of the 313 statement. कह रहा कि सिर्फ 313 के स्टेटमेंट पे आप उसको कन्विक्शन नहीं कर सकते और उसको एविडेंस के ही श्रेणी में रखोगे आप, उसको कहीं उसके स्टेटमेंट को आइसोलेशन में नहीं रखोगे कि ऐसा है कि ये स्टेटमेंट दिए हैं तो ये एविडेंस की श्रेणी में नहीं रहेगा, उसको आइसोलेट नहीं कर सकते।
ई है if accused take a defence and proffer any alternate version of the event, मतलब कह रहा कि अगर एक्यूज कोई डिफेंस लेके एक दूसरी कहानी बताता है कि हमारे साथ अपराध ये नहीं, हमने अपराध ये नहीं किया है, वहाँ पे एक्चुअली में ये हुआ था, तो कोर्ट उसको सीरियसली कंसिडर करेगी, ठीक है, एनालाइज करेगी कोर्ट उसको, ठीक है। छठा और लास्ट है इसका principle, any failure to consider the accused explanation in given case may vitiate the trial. कह रहा कि अगर कोई भी एक्यूज अपनी सफाई नहीं दे पाता, अपना स्टेटमेंट नहीं दे पाता, अपनी सफाई में कुछ नहीं कह पाता, 313 ऑफ CrPC एक्ट के, 313 ऑफ CrPC धारा के तहत, तो वो ये विटिगेट ऑफ ट्रायल है, ठीक है, मतलब वो ट्रायल मतलब डिरेल हो रहा है, ट्रायल सही से नहीं हो रहा है, इसलिए वो पूरी तरह से एक्यूज़ को देनी चाहिए पावर, मतलब ये मैंडेटरी है कोर्ट की कि वो अपनी सफाई में एक्यूज़ को कहे कि एक्यूज़ आप अपनी सफाई में बताओ, अपना नरेशन बताओ, आपका क्या पक्ष है, ये मत डरो कि ये क्रॉस एग्जामिन किया जाएगा, इसको भी एविडेंस की श्रेणी में रखा जाएगा, इसको भी सीरियसली लिया जाएगा, तो कोर्ट इस बात को एश्योर करे।